4. समुद्र 31 समुद्र के किनारे ज्वार्भाटे के कारण खारा समुद्री जल चड़ता उतरता रहता है जमीन और पानी में नमक की मात्रा बहुत अधिक होती है इस कारण यहां विशेश तरह के वन पाय जाते हैं जिन्हें मैन ग्रोव वन कहते हैं मैन ग्रोव को हिंदी में वायूशिफ, आशंकुफल या चमरंग कहा जाता है इस तरह की वनस्पतियों की जड़ें विशेश प्रकार की होती है जो समुद्री पानी के उतार चड़ाव को जेल पाती है गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी के डेल्टा वाले भागों में सुन्दरी नामक व्रिक्ष पाया जाता है इसे समुद्री वन भी कहते हैं यहां प्रमुख वनस्पति सुन्दरी, केवडा और मैन ग्रोव है पांचमा पर्वतिय वन पर्वतिय शेत्रों में तापमान की कमी तथा उंचाई के साथ साथ प्राकृतिक वनस्पति में भी अंतर दिखाई देता है सबसे अधिक उंचाई पर कोई वनस्पति नहीं होती है और यहां साल भर बर्फ रहती है उससे नीचे जब गर्मी के महीनों में बर्फ पिखलती है तो मुलायम घास उग आती है उससे भी नीचे इलाकों में सदाबहार कुंडधारी वन होते हैं जिन में चीड और देवदार के पेड़ प्रमुख है उससे भी नीचे मिला जुला जंगल होता है जिसमें चीड के साथ साथ चौड़ी पत्ती के वन भी पाय जाते हैं यहां के चौड़ी पत्ती के वनों में बांज और बुरांश प्रमुक हैं हिमाले के पूर्वी भाग में पश्चिमी भाग की अपेक्षा अधिक वर्षा होती है यही कारण है कि पूर्वी हिमाले पर अपेक्षा कृत सघन एवं विविध प्रकार की वनस्पती मिलती है 36 गण में वन शेत्र हमारे देश का 23 प्रतिशत भाग वनों के अंतरगत आता है यह माना गया है कि यह अनुपात कम है और यह कम से कम एक तिहाई होना चाहिए हमारे राजे में लगभग 44 प्रतिशत भूमी पर जंगल है जो वन है उनमें से लगभग 43 प्रतिशत सरकार द्वारा आरक्षित वन है यहां लोग जंगल का कोई उप्योग नहीं कर सकते हैं 40 प्रतिशत संरक्षित वन है जहां लोग वनोपज एकत्र कर सकते हैं और अपने पशु चरा सकते हैं बाकी 17 प्रतिशत वन और वर्गी कृत है यानि लोग बिना किसी रोग के उनका उप्योग कर सकते हैं 36 गण में मानसूनी जलवायू के कारण मानसूनी पतज़डवन पाये जाते हैं जश्पुर, सामरी पाट, पूर्वी बगेल खंड तथा दंड कारण के इलाकों में आद्र मानसूनी पतज़डवन पाये जाते हैं जबकि 36 गण के मैदान तथा राजी के पश्चिमी भाग में मानसूनी शुश्क पतज़डवन पाये जाते हैं हमारे राजी में चार तरह के वन हैं सालवन, सागौनवन, मिश्रितवन और बासवन सालवन, बस्तर को सालवन का द्वीप कहा जाता है जश्पूर, बिलासपूर, कांकेर, गरियाबंद में भी सालवन पाये जाते हैं सागौनवन, राजी की दूसरी प्रमुख वनस्पती सागौन है कवरधा, चिलफी घाटी, नारायनपूर, कुरसैल घाटी में उत्तम सागौन व्रिक्ष पाये जाते हैं कांकेर, सुकमा, दंतेवाडा, डोंगरगड और अंबागड में भी सागौन वन पाये जाते हैं मिश्रितवन, आमला, हर्रा, बहेडा, साजा, आदी यहां की प्रमुख वनस्पती हैं महानदी बेसीन इसके अंतरगत आता है 36 गड के मैदान के जश्पूर, कटगोरा, खरसिया, महा समुन्द आदी में ये वन पाये जाते हैं बासवन, सर्गुजा वनमंडल तथा कांकेर वनवृत कटंग बास के लिए प्रसिद्ध है